नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप सीटेट दिसंबर 2021 के दिनांक 20 दिसंबर 2021 को जो पेपर संपन्न हुआ था उस पेपर के मैथमेटिक्स पार्ट का कंप्लीट सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। यदि सीटेट दिसंबर 2021 के सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। चलिए दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो को शुरू करते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, एक विभाजन के प्रश्न में भाजक भागफल का पांच गुना है और शेषफल का चार गुना है, कौन गुना है? ये भाजक जो है वो भागफल का पांच गुना है और शेषफल का चार गुना है। प्रश्न में ये दिया गया कि यदि शेषफल पाँच है तो भाज्य क्या होगा। थोड़ा सा मैं आपको फॉर्मेट बता देता हूँ। देखिए, जब भी आप भाग देते हैं तो यहाँ पर होता है भाज्य, मतलब जिसमें भाग दिया जाता है, और यहाँ पर होता है भाजक जिससे भाग दिया जाता है, ठीक है। और यहाँ पर होता है भागफल और साथ ही साथ नीचे आकर के यहाँ पर आपका बचता है शेषफल, ठीक है। अब देखिए, प्रश्न में आपको शेषफल का मान पाँच दिया गया, यानी यहाँ पाँच हो गया, और जो भाजक था वो शेषफल का चार गुना था। भाजक ये हुआ, शेषफल जब पाँच है तो इसका चार गुना करेंगे तो भाजक का मान बीस आ गया। आगे देखिए, ये कह रहा था कि जो भाग भाजक है वो भागफल का पाँच गुना है, यानी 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 ये कह रहा है कि जो बीस है वो भागफल का पाँच गुना है। जब ये बीस है तो इसमें पाँच से भाग देंगे तो इसका मान, भागफल का मान चार आ जाएगा। अब देखिए, हमको सब कुछ पता चल गया। प्रश्न में आपसे भाज्य पूछा जा रहा है, ठीक है। तो देखिए भाज्य कैसे निकलेगा, भाजक गुणे भागफल, तो बीस चौके अस्सी हो जाएगा और उसमें शेषफल को जोड़ दिया जाता है प्लस पाँच, यानी कि आपका उत्तर आ जाएगा पचासी। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू एट्टी फाइव इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, पांच क्रमागत संख्याओं में दूसरी संख्या उनचास है। क्रमागत संख्या किसे कहते हैं? जो लगातार होती हैं, जिसमें से पहला संख्या अड़तालीस होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सभी संख्या लगातार हैं और दूसरी संख्या का मान उनचास दिया गया, तो पहली अड़तालीस हो गया, दूसरा उनचास हो जाएगा, तीसरा पचास हो जाएगा, चौथा इक्यावन हो जाएगा और अंतिम पांचवा यानी कि बावन हो जाएगा। अब कह रहा है कि इन संख्याओं में सम संख्याओं का गुणनफल क्या होगा। अब इसमें सम कौन कौन सी संख्या है, तो अड़तालीस हो जाएगा, पचास हो जाएगा और बावन हो जाएगा। इन तीनों का जब आप आपस में गुणा करेंगे तो आपका मान आएगा एक लाख चौबीस हजार आठ सौ। ऑप्शन एक इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक स्टील की तार एक वर्ग बनाती है जिसका क्षेत्रफल 121 सेंटीमीटर स्क्वायर दिया गया है। यदि इसी तार को एक आयत के आकार में मोड़ा जाए तो उसकी चौड़ाई 8 सेंटीमीटर होती है, तो आयत की लंबाई क्या होगी? सबसे पहले देख लीजिए, यहाँ पर वर्ग जो बना रहा था उसका क्षेत्रफल आपको दिया गया है 121 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, आप कहेंगे भुजा का स्क्वायर होता है। यहाँ से हमको वर्ग का भुजा मिल जाएगा, वर्ग का भुजा जो होगा वो क्या हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, ठीक है। अब ये कह रहा है कि इसी तार को एक आयत के रूप में मोड़ा जाता है, ठीक है, यानी कि जो आयत का परिमाप है और जो वर्ग का परिमाप है वो बिल्कुल बराबर होगा। क्यों? क्योंकि उसी तार को ही मोड़ करके आयत बनाया गया है। तो वर्ग का परिमाप क्या होगा, चार ए हो जाता है, यानी कि चौवालीस हो जाएगा। और यही आपका आयत का परिमाप होगा। आयत का परिमाप क्या होता है, दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई होता है। यहाँ तक क्लियर। इससे इसको काटेंगे तो 22 बार में जाएगा, बराबर लंबाई हमको निकालना है और चौड़ाई का मान आपको 8 सेंटीमीटर दिया गया है। ये इधर जाकर के माइनस हो जाएगा, यहाँ से लंबाई का मान आपको आ जाएगा 14 सेंटीमीटर। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर चार चौदह सेंटीमीटर इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित भिन्नों में से सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न क्रमशः है। तो देखिए सभी भिन्नों को कौन बड़ी है कौन छोटी, इसके लिए आप सिंपली इसमें भाग दे सकते हैं। तो पहला दिया गया है एक बटे दो जिसका मान आएगा दशमलव पाँच, दूसरा दिया गया है एक बटे तीन जिसका मान आएगा दशमलव तीन तीन, अगला देखिए दिया गया है चार बटे पाँच इसका मान आएगा दशमलव आठ, ठीक है। और चौथा देखिए पाँच बटे छः दिया गया है, यानी कि छः अठे अड़तालीस होता है, तो ये दशमलव आठ हो जाएगा, फिर दो शेष बचेगा, छः त्रिक अट्ठारह हो जाएगा, ठीक है। अंतिम दिया गया तीन बटे चार जिसका मान आएगा दशमलव सात पाँच। अब बोल रहा है कि सबसे बड़ी, तो इसमें से सबसे बड़ी कौन सी है, ये वाली, यानी चौथे नंबर की। चौथे नंबर पे हमारा क्या था, पाँच बटे छः था। और सबसे छोटी, सबसे छोटा इसमें से कौन सा है, आप देखेंगे सबसे छोटा ये वाला है, दूसरा वाला, यानी एक बटे तीन। तो पहले पाँच बटे छः आएगा, फिर एक बटे तीन आएगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर एक, ये इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक गुणे एक सेंटीमीटर वाले 36 वर्गों को कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जा सकता है कि परिणामिक क्षेत्रफल 36 सेंटीमीटर स्क्वायर हो। तो देखिए यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि छोटे छोटे 36 वर्ग हैं, ब्लॉक्स हैं, और इनको किस प्रकार से व्यवस्थित करें कि हर कंडीशन में इनका क्षेत्रफल 36 आए। देखिए क्या व्यवस्था हो सकती है कि हम ये कर सकते हैं कि यहाँ पर छोटे-छोटे वर्गों को हम इस प्रकार से टच कराते हुए व्यवस्थित कर दें लंबाई के क्रम में, ठीक है। इन छत्तीसों वर्गों को इस प्रकार से टच करा करके अगर हम लोग रख दें तो इसका लंबाई कितना हो जाएगा, लंबाई टोटल 36 हो जाएगा और चौड़ाई कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो इनका मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो 36 सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। एक कंडीशन तो ये हो गया। दूसरा कंडीशन क्या हो सकता है कि देखिए इन सभी ब्लॉक्स को हम लोग 18 ब्लॉक्स को इस प्रकार से एक लाइन में सजा दें, ठीक है। 18 ब्लॉक को मैं इस प्रकार सजा रहा हूं और उसके ठीक नीचे यहाँ पर 18 ब्लॉक को फिर से मैं सजा दे रहा हूँ, ठीक है। ये 18 ब्लॉक, तो इसकी लंबाई अब कितनी हो गई, आप कहेंगे 18, और इसकी चौड़ाई कितनी हो जाएगी, 2 हो जाएगी। तो इस कंडीशन में भी तो क्षेत्रफल 36 आएगा, यानी ये दूसरा कंडीशन हो गया। तीसरा कंडीशन देखिए, अब इस सभी ब्लॉक्स को मैं इस प्रकार टच कर रहा हूँ कि ये 12 ब्लॉक्स को मैं आगे यहाँ पर व्यवस्थित कर रहा हूँ और इसको तीन लाइन में इसी प्रकार से मैं व्यवस्थित कर रहा हूँ, ठीक है। तीन लाइन में 12-12 ब्लॉक को व्यवस्थित व्यवस्थित करेंगे तो इसकी लंबाई हो जाएगी 12 और इसकी चौड़ाई कितनी हो जाएगी, तीन ब्लॉक थे यानी तीन हो जाएगी, यानी कि अब भी इसका क्षेत्रफल 36 आ रहा है। ये तीसरा कंडीशन हो गया, ठीक है, तीन कंडीशन हो गया, याद रखिएगा। इसके बाद से चौथा कंडीशन हम लोग क्या कर सकते हैं कि चार ब्लॉक को मैं इस प्रकार से व्यवस्थित कर रहा हूँ, देखिए चार ब्लॉक को, और इसको नौ नौ ब्लॉक को आगे मैं इसी प्रकार से इसमें सजाते जा रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए अब इसका लंबाई कितना हो जाएगा, नौ ब्लॉक को मैंने समझाया सजाया था तो लंबाई नौ हो जाएगा और चौड़ाई कितना हो जाएगा चार। इस कंडीशन में भी इसका क्षेत्रफल छत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। ये चौथा कंडीशन हो गया। पांचवा क्या हो सकता है, देखिए पांचवा कंडीशन ये हो सकता है कि मान लीजिए छः ब्लॉक है जिसको मैं इस प्रकार से सबको व्यवस्थित कर रहा हूँ छः छः ब्लॉक को, और नीचे भी मैं छः छः ब्लॉक को इसी प्रकार से व्यवस्थित करते जा रहा हूँ। तो उस कंडीशन में भी आप देखेंगे कि इसका लंबाई भी छः है और चौड़ाई भी छः है, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो 36 सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। ये हो गया इसका पांचवा कंडीशन। तो टोटल आप देख पा रहे हैं कि कुल पांच कंडीशन बनेंगे जिसमें सभी ब्लॉक्स 3600 ब्लॉक्स को व्यवस्थित करके उसका परिणामिक क्षेत्रफल 36 सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा। तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन पाँच। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक कक्षा में 60 विद्यार्थी इस प्रकार हैं, यानी टोटल विद्यार्थियों की संख्या 60 हो गई, ठीक है, कि लड़कियों की संख्या लड़कों से दुगनी है, यानी लड़कियों की संख्या दुगनी है, ठीक है। आगे कह रहा है कि रोहित का क्रम ऊपर से सत्रहवां है। यहाँ पर देख लीजिए इस प्रकार से इस जो लाइन है इसमें मान लीजिए ऊपर से इस प्रकार से लाइन है, यहाँ पे सत्रहवें नंबर पे रोहित है, ठीक है। आगे पढ़िए, यदि रोहित से पहले नौ लड़कियां हैं, यानी ऊपर नौ लड़कियां हैं, ठीक है, रोहित से पहले, तो उसके बाद यानी रोहित के बाद कितने लड़के हैं, बॉयज आपसे पूछे जा रहे हैं, रोहित के बाद कितने होंगे, ठीक है। अब देख लीजिए रोहित का क्रम कितना था, सत्रहवां था ऊपर, रोहित का क्रम सत्रहवां था, तो सत्रह में से नौ लड़कियां हो गई, सत्रह में से नौ लड़कियां हो गई। अब देख लीजिए सबसे पहले तो आपको ये डिसाइड करना होगा कि 60 टोटल विद्यार्थी थे, इसमें लड़के और लड़कियां कितनी होंगी। तो ये पहले ही बता चुका है कि लड़कियों की संख्या दुगनी है, तो ये कंफर्म हो गया कि लड़के इसमें से 20 होंगे और लड़कियां 40 होंगी, तभी तो ये फुलफिल करेगा। ये बॉयज हो गए और ये गर्ल्स हो गए, देखिए गर्ल्स की संख्या बॉयज से दुगनी हो रही है, ठीक है। अब देखिए जो यहाँ पर रोहित था उससे ऊपर नौ लड़कियां हैं, तो रोहित के ऊपर जब नौ लड़कियां हैं और रोहित सत्रहवें नंबर पर था, यानी कि रोहित को मिलाते हुए ऊपर कितने लड़के हो जाएंगे, तो सत्रह में से नौ घटाएंगे तो आठ बचेगा, यानी आठ लड़के ऊपर हो गए और टोटल लड़कों की संख्या बीस है, यानी कि अब जो रोहित के नीचे लड़के बचेंगे वो 20 में से 8 घटा देंगे, क्योंकि टोटल बच्चों में से ऐसे बच्चे जो रोहित के ऊपर थे उनकी संख्या हम लोग घटा देंगे, यानी 20 में से 8 घटाएंगे तो 12 लड़के जो आएंगे वह रोहित के नीचे होंगे क्रम में। ऑप्शन नंबर एक देखिए 12 इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए, साइमा बस स्टैंड पर नौ बज के पैंतीस मिनट सुबह पर पहुंचती है और उसे जीनत ने बताया कि उसकी घड़ी के हिसाब से पहली बस नौ बज के पच्चीस मिनट पर निकल गई है। यदि जीनत की घड़ी पाँच मिनट तेज चल रही है, यानी पाँच मिनट फास्ट है, और बस की आवृत्ति प्रत्येक बीस मिनट की है, यानी प्रत्येक बीस मिनट बाद नई बस आ जा रही है, तो साइमा को अगली बस पकड़ने के लिए कितने मिनट का प्रतीक्षा करना होगा। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर जो टाइमिंग बता रही है वो जीनत बता रही है, और जीनत ने ये बताया कि पहली जो बस थी वो नौ बज के पच्चीस मिनट पर निकल गई है, ठीक है।
और ये भी कहा जा रहा है कि जो जीनत का घड़ी था वो पाँच मिनट फास्ट था, यानी उसने अपनी घड़ी के हिसाब से बताया कि पहली जो बस है वो नौ बज के पच्चीस मिनट पर निकली उसके घड़ी के हिसाब से, लेकिन एक्चुअल टाइम क्या हो रहा होगा, उसका घड़ी चूंकि फास्ट था यानी एक्चुअल टाइम नौ बज के बीस मिनट हो रहा होगा, ठीक है। और अगला, ये पहला बस निकला और अगला बस इससे कितने देर बाद आएगा, बीस मिनट बाद आएगा। तो इसमें बीस आप जब आप जोड़ देंगे तो नौ बज के चालीस मिनट हो जाएगा, ठीक है। अब अगली बस जो होगी नौ बज के चालीस मिनट पे होगी, जिसे साइमा पकड़ सकती है। और साइमा बस स्टैंड पर पहुंची कितने बजे थी, नौ बज के पैंतीस मिनट पे पहुंची थी। तो अगली बस पकड़ने के लिए उसको कितना वेट करना होगा, यही प्रश्न में पूछा जा रहा है। तो नौ चालीस पे अगली बस आएगी और नौ पैंतीस पे वो पहुंची थी, यानी कि पाँच मिनट का ही उसको वेट करना होगा। ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था कि दी गई संख्या, जो तीन संख्याएं दी गई हैं, इनको जोड़ करके इसमें से क्या घटा दिया जाए कि हमें सत्रह हजार उनहत्तर प्राप्त हो जाए। देखिए जब आप इन तीनों के अंतिम डिजिट्स को जोड़ेंगे, दो एक तीन और तीन छः, छः में से आपको इसका अंतिम डिजिट नौ दिख रहा होगा, तो छः में से नौ प्राप्त करने के लिए हमको क्या घटाना होगा, सोलह हो जाएगा। सोलह में से नौ घटाएंगे तो सात आएगा, यानी कि अंतिम जो यूनिट डिजिट होगा वो सात आना चाहिए। अब दिए गए विकल्प में देखिए यहाँ पर सात है, यहाँ पर सात है, बाकी इन दोनों में नहीं है, तो ये दोनों विकल्प तो पहले ही गलत हो गए। यहाँ तक क्लियर। अब हमारा उत्तर या तो दूसरा हो सकता है या तो चौथा हो सकता है। अब चलिए दूसरे डिजिट को देखते हैं कि दूसरे डिजिट पर क्या आएगा। अब यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर हमारा पहले छः था और इसको जोड़िए, ये देखिए जीरो दो और यहाँ पर तीन, पाँच हो जाएगा, ठीक है। और हमको कितना प्राप्त करना था, यहाँ पर सिक्स और नाइन प्राप्त करना था। यहाँ से जब हमने इससे एक उदाहरण उधार लिया था तो यहाँ पर बचा था चार। अब यहाँ पर चौदह में से छः घटाएंगे तो आठ आपका शेष बचेगा। तो देखिए दूसरे नंबर पर यहाँ पर आठ है, यहाँ पर नौ है, इस वजह से ये उत्तर गलत हो गया। एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ में आया होगा। दोस्तों मैं यहाँ पर बिल्कुल कंफर्म कर दूं कि आपको किसी भी प्रश्न में कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए उत्तर को लेकर के, क्योंकि जो भी मैं उत्तर बता रहा हूँ वो सीबीएसई के द्वारा जो रिवाइज्ड आंसर की जारी की गई थी उससे कंफर्म करने के बाद ही बता रहा हूँ। तो आपके मन में कोई भी संदेह उत्पन्न नहीं होना चाहिए कि उत्तर गलत है अथवा सही है। मैं हंड्रेड परसेंट श्योरिटी के बाद ही आपको उत्तर बता रहा हूं। अगला प्रश्न पूछा गया था, विद्यालय की कैंटीन में विभिन्न खाद्य पदार्थों के मूल्य नीचे दिए गए हैं। समोसे का दाम, मूंगफली का दाम और इस प्रकार से सबका दिया गया है। अब आगे पूछा जा रहा है कि सुनैना एक समोसा, एक समोसा यानी कि पाँच रुपया उसका हो गया, प्लस मूंगफली के दो पैकेट, एक मूंगफली का पैकेट साढ़े छः रुपये का है, दो का हो जाएगा तेरह रुपया, ठीक है। एक गुलाब जामुन, गुलाब जामुन कितने का है, सात का है, तो मैंने सात इसमें जोड़ दिया। और एक बोतल नींबू पानी, नींबू पानी कितने का है, साढ़े ग्यारह रुपये का है, तो इसमें मैंने ग्यारह दशमलव पाँच को जोड़ दिया। आगे देखिए खरीदी है, यदि उसने कैंटीन मालिक को सौ रुपये का नोट दिया तो कितनी राशि वापस मिलेगी। अब देखिए इतना उसने खरीदा था, तो सबको पहले मैं जोड़ देता हूं, तो यहाँ पर देखिए दशमलव पाँच हो जाएगा, उसके बाद से एक और सात आठ तीन ग्यारह, ग्यारह पाँच सोलह के छः हाथ में बचेगा शेषफल एक, ठीक है, और हासिल बचेगा तो एक एक दो हो जाएगा और दो एक तीन हो जाएगा, यानी छत्तीस रुपये पचास पैसे का उसने पूरा सामान लिया था। इसको मैं सौ से घटा दे रहा हूँ, छत्तीस रुपये पचास पैसे। तो यहाँ पर देखिए ये हो जाएगा पचास पैसे बच जाएंगे और यहाँ पर नौ में से छः जाएगा तीन और ये नौ में से तीन जाएगा छः, तिरसठ रुपया पचास पैसा उसको वापस मिलेगा। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक रेलगाड़ी बेंगलुरु से तेईस बज के पचपन मिनट पर यात्रा शुरू करती है, लेकिन किस डेट में ये यात्रा शुरू कर रहा है ये प्रश्न में नहीं दिया गया है। और गुवाहाटी दो जुलाई 2020 को पाँच बज के बीस मिनट पर पहुंचती है। बेंगलुरु से गुवाहाटी की यात्रा का कुल कितना समय लगा ये आपसे पूछा जा रहा है। प्रश्न इनकम्प्लीट था, इस वजह से आपको इंग्लिश वाले वर्जन का यहाँ पर हेल्प लेना होगा। देखिए इंग्लिश वाले में यहाँ पर दिया गया कि यात्रा जो था वो उनतीस जून 2020 को शुरू हुआ था तेईस बज के पचपन मिनट पे। तो चलिए इसको हम लोग देख लेते हैं कि कुल कितना समय लगा। तो 29 जून को यात्रा शुरू हुआ है, कितने बजे? तेईस बज के पचपन मिनट पे। अगर हम लोग इसमें पाँच मिनट और जोड़ दें, पाँच मिनट और जोड़ दें तो ये क्या हो जाएगा? तीस जून हो जाएगा। तीस जून का जीरो जीरो यहाँ पर बिल्कुल सुबह हो जाएगा, ठीक है, यानी कि रात के बारह बजे। अब देखिए तीस जून से एक जुलाई, एक जुलाई 2020 का अगर रात के बारह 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 बजे हम लोग देखें तो इसके बीच में समय कितना हो जाएगा? चौबीस घंटे। उसके बाद से दो जुलाई, दो जुलाई के रात के बारह बजे अगर हम लोग देखें तो इसके बीच में भी समय कितना हो जाएगा? चौबीस घंटे, ठीक है। और दो जुलाई को यात्रा कंप्लीट कब हो रहा है? आप कहेंगे पाँच बज के बीस मिनट पे, ठीक है। तो चौबीस चौबीस अड़तालीस घंटे ये और अड़तालीस पाँच घंटा ये, अड़तालीस पाँच तिरपन घंटा हो गया और बीस मिनट ये और पाँच मिनट ये, तिरपन घंटा पच्चीस मिनट कुल यात्रा का समय था। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू तिरपन घंटा पच्चीस मिनट इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या और दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या से गुणा किया जाता है, इस गुणनफल को दो अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या से विभाजित किया जाए तो भागफल क्या होगा। पहले देखिए कह रहा है कि तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तो मैं तीन नौ सौ निन्यानवे ले लेता हूँ, ठीक है। और फिर कह रहा है दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या, निन्यानवे का आपस में गुणा कर दिया जाता है, और दो अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या, दो अंकों की सबसे छोटी विषम संख्या क्या हो जाएगा? आप कहेंगे ग्यारह हो जाएगा। इसमें विभाजित कर दिया जाता है तो पूछ रहा है कि भागफल क्या होगा। यहाँ से देखिए ये नौ बार में जाएगा और अब नौ सौ निन्यानवे में नौ से जब आप गुणा करेंगे तो देखिए नौ सौ निन्यानवे में नौ से जब आप गुणा करेंगे तो नौ नौ इक्यासी का एक हाथ में बचा आठ, और फिर नौ नौ इक्यासी और आठ मिल करके नवासी हो जाएगा। नवासी का नौ फिर हाथ में बचेगा आठ, फिर नौ का इस अंतिम नौ में गुणा करेंगे तो इक्यासी और आठ मिल करके फिर से आपका हो जाएगा नवासी। तो आपका उत्तर आ जाएगा आठ हज़ार नौ सौ इक्यानवे। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन एक आठ हज़ार नौ सौ इक्यानवे इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक संख्या पचास के आधे से अधिक है, पचास का आधा कितना होगा? पच्चीस होगा, यानी जो भी आपका विकल्प होगा ये पच्चीस से अधिक होना चाहिए। चारों विकल्प पच्चीस से अधिक हैं, यानी चारों ऑप्शन के उत्तर होने की पॉसिबिलिटी है। आगे पढ़ते हैं, ये कहा जा रहा है कि यह तीन दहाई से अधिक है और चार दहाई से कम है, यानी कि जो संख्या होगी वो तीन दहाई यानी तीस से अधिक होगी और चालीस से कम होगी, ठीक है। अब दिए गए विकल्प में देखिए ये वाला विकल्प नहीं हो सकता क्योंकि ये तीस से कम था, जबकि प्रश्न में क्या कह रहा है तीन दहाई से अधिक होगी, तो पहला विकल्प तो कट गया। आगे पढ़िए, इस संख्या का इकाई का अंक दहाई का दुगना है। अब इकाई जैसे कि ये इकाई हो गया और ये दहाई का अंक हो गया, तो ये बोल रहा है कि जो इकाई होगा वो दहाई के अंक से दुगना है। देखिए ये दुगना नहीं है, इस वजह से नहीं होगा। चौथा देखिए, क्या आठ तीन का दुगना है? नहीं है, इस वजह से ये भी नहीं होगा। एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर तीन। देखिए यहाँ पर इकाई का अंक क्या था, ये इकाई का अंक है और ये दहाई का अंक है। जो इकाई का अंक है छः, वो दहाई के अंक के दुगना है। यही तो प्रश्न में पूछा जा रहा है कि इकाई का अंक दहाई के अंक का दुगना है तो संख्या क्या होगी, तो वो संख्या होगी छत्तीस। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक गोदाम की विमाएं, यहाँ पर गोदाम का लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई दिया गया है, ठीक है। इस गोदाम में 25 सेंटीमीटर गुणे 50 सेंटीमीटर गुणे 25 सेंटीमीटर विमाओं वाले अधिकतम कितने पार्सल को रखा जा सकता है? तो सिंपली आपको पहले इस गोदाम का आयतन निकाल लेना होगा और एक पार्सल का आयतन निकाल लेना होगा, और पूरे गोदाम के आयतन में एक पार्सल के आयतन से जब आप भाग देंगे तो कुल पार्सल कितने रखे जा सकते हैं उसका संख्या आपको निकल करके आ जाएगा। तो सबसे पहले गोदाम का आयतन निकालने के लिए लंबाई चौड़ाई गुणे ऊंचाई कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए पाँच चौक बीस और बीस सत्ते एक सौ चालीस मीटर क्यूब इसका आयतन हो जाएगा। और इस पार्सल का जब आप आयतन निकालेंगे तो देखिए यहाँ पर सेंटीमीटर में दिया गया, तो सबसे पहले तो आपको मीटर में कन्वर्ट करना होगा। तो सौ से आप भाग दे देंगे तो पहले हो जाएगा पॉइंट टू फाइव, फिर गुणे हो जाएगा पॉइंट फाइव, फिर गुणे पॉइंट टू फाइव हो जाएगा, ठीक है। पच्चीस का पच्चीस से स्क्वायर करेंगे तो छः सौ पच्चीस आता है, ठीक है। और पॉइंट फाइव को हम लोग एक बटे दो लिख सकते हैं, यानी कि दो से मैं भाग दे रहा हूँ। तो यहाँ पर देखिए पहले तो ये चार अंक पर दशमलव लगाना था तो आपका ये हो गया, ठीक है। अब इसको दो से जब आप भाग देंगे तो देखिए इसको आप लिख देंगे जीरो और दो तिहाई छः, और फिर इसको लिख देंगे बारह और ये पाँच हो जाएगा। यहाँ तक क्लियर। अब देखिए 140 में आपको सिंपली zero point zero three one two five से भाग दे देना है। अब जब आप भाग देंगे तो इसका मान आएगा चार हज़ार चार सौ अस्सी। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, एक ऑटो रिक्शा का मीटर पहले दो किलोमीटर की यात्रा के लिए पच्चीस रुपये का और उसके बाद प्रति किलोमीटर की यात्रा के लिए आठ रुपये का भाड़ा दिखाता है। मानस ने अपने घर से अपने कार्यालय का कुल दो सौ उनचास रुपये भाड़ा दिया।
उसके घर से कार्यालय की दूरी कितनी है आपसे पूछा जा रहा है। तो देख लीजिए यहाँ पर पहले दो किलोमीटर के लिए उसने पच्चीस रुपये भाड़ा दिया होगा, ठीक है। तो अगर दो किलोमीटर का भाड़ा मैं निकाल दूं तो दो सौ उनचास टोटल उसने दिया था भाड़ा, और उसमें से मैं पच्चीस घटा देता हूं तो यहाँ पर देखिए ये आ जाएगा चार, ये आ जाएगा दो, ये दो, यानी कि पच्चीस रुपये तो पहले दो किलोमीटर के लिए उसने दिया, तो दो किलोमीटर तो ये हो गया। अब जो इतना पूरा भाड़ा भाड़ा बचा है इसके लिए वो आठ रुपये प्रति किलोमीटर के हिसाब से पैसा दिया होगा, तो इसमें मैं आठ से भाग दे रहा हूँ, तो देखिए आठ दूनी सोलह और बचा शेष छः, छः और मिलकर के चौंसठ हो गया, तो आठ अठाई चौंसठ, ये अट्ठाईस किलोमीटर अलग से उसने दूरी तय की, यानी अट्ठाईस किलोमीटर और पहले जो दो किलोमीटर तय किया था दोनों को जब आप जोड़ेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा तीस किलोमीटर। दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन तीन इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न दिए गए तालिका पर आधारित पूछा गया है। दिया गया है निम्नलिखित तालिका में सुनीता और जसिका द्वारा सौ में से पांच विषयों के अंक दर्शाए गए हैं, ठीक है। ये सुनीता के मार्क्स हो गए ये और ये जसिका के मार्क्स हो गए पांच विषयों में, ठीक है। अब कह रहा है कि ऊपर दी गई तालिका के आधार पर निम्नलिखित में से सही कथन को पहचानिए। पहला स्टेटमेंट दिया गया है भाषाओं को छोड़कर, भाषा कौन कौन सा है तो अंग्रेजी और हिंदी, ठीक है। तो कह रहा है भाषाओं को छोड़कर सुनीता ने जसिका से प्रत्येक विषय में अधिक अंक प्राप्त किए हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए ये सुनीता का जो मार्क्स है वो जसिका से कम था गणित में, इस वजह से पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, क्योंकि स्टेटमेंट ये कह रहा है कि जसिका से प्रत्येक विषय में सुनीता को अधिक अंक मिले हैं भाषा को छोड़कर, जो कि पहले यहाँ पर देखेंगे पहले विषय गणित में ही सुनीता को कम मार्क्स मिले थे, इस वजह से उत्तर नहीं हो सकता। बात करेंगे दूसरे विकल्प की। दूसरा विकल्प ये कह रहा है कि गणित और विज्ञान में, गणित और विज्ञान में सुनीता के अंक जसिका के इन विषयों के कुल अंकों से अधिक हैं। यहाँ पर देखिए ये गणित का अंक है सुनीता का और ये विज्ञान का अंक है, दोनों को जब आप जोड़ेंगे तो इसका मान आएगा एक सौ छियालीस, और जसिका का इसी विषय में जोड़िए तो ये चौहत्तर और ये चौरासी नंबर है विज्ञान में, तो इनको जब आप जोड़ेंगे तो इनका मान आएगा एक सौ छप्पन। तो यानी किसका मार्क्स अधिक है, ये जसिका का मार्क्स अधिक है, जबकि प्रश्न में क्या कह रहा है कि सुनीता के अंक जसिका के इन विषयों में कुल अंक से अधिक है, तो ये भी विकल्प गलत हो गया, पहला दूसरा गलत हो गया। तीसरा देखिए जसिका ने तीन विषयों में सुनीता से अधिक अंक प्राप्त किए हैं, ठीक है। ये कह रहा है कि जसिका तीन विषय में अधिक अंक प्राप्त किया सुनीता से। देखिए एक तो विषय तो ये हो गया जिसमें जसिका को अधिक अंक मिला है, और इसके अलावा दूसरा विषय ये हो गया, यानी दो ही विषय में वो अधिक अंक है, बाकी ये सभी जो अंक हैं और सभी विषय में वो कम है, इस वजह से ये भी उत्तर नहीं हो सकता। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर चार, जो कि आपका बिल्कुल सही होगा। एक बार इसको देख लेते हैं। यदि जसिका ने सत्रह और अंक पाए होते तो सुनीता और जसिका के कुल प्राप्त अंक बराबर होते। जसिका के सभी सब्जेक्ट्स के मार्क्स को अगर जोड़ा जाए तो इनका मार्क्स आ रहा है तीन सौ पैंसठ और सुनीता का सभी सब्जेक्ट्स में मार्क्स आ रहा है तीन सौ बयासी, यानी कि जसिका का मार्क्स सत्रह अंक कम है। यही तो ये बोल रहा है कि यदि जसिका सत्रह अंक और प्राप्त की होती तो सुनीता और जसिका के कुल प्राप्त अंक बराबर होते। तो ये विकल्प बिल्कुल सेटिस्फाई कर रहा है, ऑप्शन नंबर चार ही इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, गणित शिक्षण अधिगम में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण रचनात्मक प्रक्रिया का नहीं है? जो निगेटिव विकल्प होगा वही आपका उत्तर होगा, क्योंकि प्रश्न में नहीं पूछा गया। ठीक है, पहला देखिए कहा जा रहा है कक्षा प्रारंभ करते समय विद्यार्थियों की प्रारंभिक समझ का आकलन करना। ये पॉजिटिव उत्तर था क्योंकि आप पूर्व ज्ञान का पता लगाकर ही आगे उसको नई शिक्षा के से जोड़ सकते हैं, तो ये तो पॉजिटिव था, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए अंतर्दर्शी हलों को प्रोत्साहित करना, ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि पॉजिटिव है, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए संज्ञानात्मक संघर्ष के लिए अवसर प्रदान करना, जितना बच्चों को अवसर प्रदान किया जाएगा उनका समझ उतना ही विकसित होगा, पॉजिटिव था, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। एक ही ऑप्शन बचा, समस्या समाधान के लिए निर्धारित तरीका अपनाने को प्रोत्साहित करना। निर्धारित तरीका कहने का मतलब कि एक स्टैंडर्ड वे के माध्यम से ही प्रश्नों को सॉल्व किया जाए, ये नहीं होना चाहिए क्योंकि इससे बच्चे सृजनात्मक नहीं होंगे, वो नए नए मौलिक तरीके नहीं ढूंढेंगे, एक ही रटी रटाई विधि से वो प्रश्न को सॉल्व करेंगे। तो ये निगेटिव उत्तर था और चूंकि प्रश्न में आपसे नहीं पूछा गया है इस वजह से यही आपका सटीक उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अगला प्रश्न पूछा गया है, गणित के कक्षा में अध्यापक ने निम्नलिखित प्रश्न पूछे। पहला प्रश्न पूछा गया टीचर के द्वारा कि दो संख्याएं ज्ञात करिए जिनका योग आठ है। ठीक है, कोई भी दो संख्या ज्ञात करना था जिसका जिसका योग आठ हो। और दूसरा प्रश्न पूछा गया उस त्रिभुज को खींचिए जिसका परिमाप पचास सेंटीमीटर है। ठीक है, तीसरा प्रश्न पूछा गया पच्चीस के गुणनखंड क्या है। और चौथा पूछा गया परिमाप की परिभाषा दीजिए। तो आपसे विकल्प जो दिए गए हैं उसमें यह पूछा जा रहा है कि कौन सा प्रश्न ओपन एंडेड है और कौन सा क्लोज एंडेड क्वेश्चन है। ओपन एंडेड क्वेश्चन उन क्वेश्चन को कहा जाता है जिसमें विद्यार्थी को कुछ क्रिटिकल थिंकिंग करनी पड़े, कुछ चिंतन करना पड़े, कुछ सोच विचार करना पड़े। देखिए 25 का गुणनखंड अगर निकाला जाए तो इसमें कुछ भी सोच सोचने समझने या फिर चिंतन करने की आवश्यकता नहीं है। ठीक है, और परिमाप की परिभाषा भी अगर बात करें तो ये यूनिक है, मतलब कि इसमें आ, कुछ भी सृजनात्मक बच्चा नहीं कर सकता। लेकिन अगर इन दोनों प्रश्नों की बात करें तो देखिए आठ दो संख्याओं का योग हम लोग दो प्लस छः भी कर सकते हैं, चार प्लस चार भी कर सकता है बालक, इसके अलावा छः प्लस दो भी कर सकता है। इसके अलावा अगर हम लोग फ्रैक्शन में जाएं तो दशमलव में अनगिनत इस प्रकार की संख्याएं निकाली जा सकती हैं जिनका योग आठ है, यानी ये एक सृजनात्मक प्रश्न हो गया जिसके एक उत्तर नहीं है। इसी प्रकार से आप उस त्रिभुज को खींचिए जिसका परिमाप पचास है। अब कोई भी त्रिभुज जिनके तीनों भुजाओं का योग अगर पचास है तो वो इसको फुलफिल करेगा, यानी कि इसके भी एक उत्तर नहीं थे, यानी कि नए नए मौलिक तरीके से बच्चा इस प्रश्न को सॉल्व कर सकता है, कई उत्तर हो सकते हैं। तो पहला और दूसरा ओपन एंडेड क्वेश्चन हो जाएगा जिसका एक मतलब कहने का मतलब कि बच्चे को क्रिटिकल थिंकिंग यानी चिंतन करने पर मजबूर करे, और जिसका केवल एक ही उत्तर होता है वो क्लोज एंडेड क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि ऑप्शन नंबर सी और डी। अब चलिए विकल्प में देखते हैं। जैसा कि मैंने पहले बताया कि ए और बी मुक्त सिरे वाले, जिसे ओपन एंडेड बोला जाता है, और सी और डी जो थे वो बंद सिरे वाले, जिसे क्लोज एंडेड बोला जाता है। यही विकल्प सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा गणित में सृजनात्मक चिंतन का प्रमुख सूचक है? पहला देखिए, मानकीकृत तरीके से समस्या समाधान। मैं बार बार कह रहा हूं, जहां भी मानकीकृत दिख जाए वो उत्तर को निगेटिव कर देता है, क्योंकि आप एक स्टैंडर्ड तरीके से प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे तो बच्चा नए नए मौलिक तरीके नहीं सीखेगा, जबकि प्रश्न में सृजनात्मकता की बात की जा रही है, इस वजह से ये उत्तर नहीं हो सकता। तीसरा देखिए, अशुद्धि मुक्त परिकलन। यहाँ पर देखिए, जितने भी मनोवैज्ञानिक हैं, कई मनोवैज्ञानिकों के द्वारा भूल एवं त्रुटि का सिद्धांत दिया गया, यानी कि आप बच्चे से बिल्कुल एरर फ्री कैलकुलेशन की कल्पना नहीं कर सकते। बच्चा गलती करेगा ही करेगा, वो गलती करके ही सीखेगा। तो ये निगेटिव उत्तर था, इस वजह से नहीं हो सकता। चौथा देखिए, सही सूत्रों को स्मरण करना, जहां पर भी रटना, स्मरण करना, इस प्रकार के शब्द आ जाए वो विकल्प को निगेटिव कर देते हैं। एनसीएफ 2005 रटने का पूरी तरीके से विरोध करता है, इस वजह से चौथा नहीं हो सकता। एक ही विकल्प बचा, प्रश्न को, को प्रस्तुत करना, यानी कि बच्चा जितना प्रश्न पूछेगा उसमें उतना ही ज़्यादा क्रिटिकल थिंकिंग विकसित होगा, उतना ही ज़्यादा वो सृजनात्मक तरीके से चिंतन करेगा। तो ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, वैन हीले की त्रिविमीय दिक स्थान ज्यामिति समझ के अनुसार किस स्तर पर बच्चे की यह स्वीकार करने की संभावना अधिक है कि वर्ग भी एक आयत है। यहाँ पर देख लीजिए, वैन हीले ने कौन सा सिद्धांत दिया था, तो उनके द्वारा यह सिद्धांत दिया गया कि बच्चे ज्यामिति की समझ किस प्रकार से विकसित करते हैं, जिसमें उन्होंने कुल चार स्तर बताए थे। ध्यान दीजिएगा, स्तर उन्होंने चार बताए थे और इसमें चरण की संख्या बात की जाए तो इसमें कुल पांच चरण होते हैं। अब ये कैसे, तो देखिए जो स्तर शुरुआत हुआ है वो स्तर जीरो से शुरुआत हुआ है, तो स्तर जीरो, स्तर एक, स्तर दो, स्तर तीन और एक और स्तर उनके द्वारा स्तर चार बताया गया था। और चरण की संख्या बात की जाए तो कुल पांच होती है, क्योंकि जीरो से स्टार्ट होता है, ठीक है। तो इसमें पहले स्तर में पहले स्तर में यानी कि स्तर जीरो में उन्होंने बताया कि दृश्यीकरण, यानी बच्चा मान लीजिए रोटी देख रहा है तो उसे बस पता चलेगा कि ये गोल है, ठीक है। और इसी प्रकार से अगर चौकी देख रहा है तो ऊपर से उसको लगेगा कि चौकी जो है वो एक तरीके से इस प्रकार से होती है, लेकिन वो इसका नाम नहीं जानेगा कि ये किस शेप का होता है, ज्यामितिक में इसको किस शेप, किस आकृति के नाम से जानते हैं, वो इसको नहीं समझ पाता है। बस स्तर जीरो यानी दृश्यीकरण में वो चीज़ों को देखता है कि ये गोल है, ये चौकोर है, ठीक है। अगला जो स्तर होता है विश्लेषण, इसमें वो जो आकृति है उसका नाम समझने लगता है कि मान लीजिए रोटी है तो जानता है कि ये वृत्ताकार है, और चौकी था तो वो आयताकार था, ठीक है। इसी प्रकार से बेलन जिस पे रोटी बनाई जाती है, जो चौकी बेलन होता है, उसको वो वृत्ताकार समझने लगता है और जो बेलन होता है उसको वो बेलनाकार शेप में समझने लगता है। तो स्तर वन यानी विश्लेषण में वो आकृतियों की ज्यामिति नाम को समझने लगता है। स्तर दो की बात करें तो इसमें वो संबंध स्थापित करने लगता है। जैसे कि मान लीजिए एक आयत है तो वो जानने लगा कि आयत के आमने सामने की भुजाएँ बराबर होती हैं और जो वर्ग होता है उसमें चारों भुजाएँ बराबर होती हैं। तो संबंध के माध्यम से वो समझ गया कि अगर आयत की ये जो आमने सामने वाली भुजा है, लंबाई वाली, अगर ये चौड़ाई के बराबर हो जाए तो ये वर्ग बन जाएगा, ठीक है। यही तो प्रश्न में पूछ रहा है कि संभावना सबसे अधिक किसमें है कि वर्ग भी एक आयत है, ये बच्चा किसमें समझ जाएगा। तो ये संबंध यानी स्तर टू में समझ जाएगा कि अगर लंबाई चौड़ाई के बराबर हो जाए तो ये एक वर्ग का रूप निरूपित कर देता है। और बात करें अगर स्तर तीन की तो इसमें निगमन के माध्यम से बच्चे क्या करते हैं कि जो आकृति है, जैसे आयत है तो इसका फार्मूला वो लोग जान जाते हैं कि आयत का क्षेत्रफल लंबाई गुणे चौड़ाई होगा, वर्ग का क्षेत्रफल भुजा स्क्वायर होगा, आयत का परिमाप दो गुणे लंबाई धन चौड़ाई होगा, वर्ग का परिमाप चार गुणे भुजा होगा। और एक अंतिम जो स्तर स्तर चार होता है, यानी लेवल पाँच, चरण पाँच, उसमें क्या होता है कि बच्चे स्वयं से अब आ, सभी आकृतियों के बारे में खोज करने लगते हैं, ठीक है। वो अंतिम स्तर होता है, उच्च स्तर होता है। प्रश्न में आपसे बस इतना पूछा गया था कि वर्ग एक आयत है, यानी उसके बीच संबंध किस चरण में बच्चा स्टार्ट कर देता है समझना, तो ये स्तर दो संबंध चरण में हो जाता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से किसको पूर्ण संख्याओं के योग तत्समक के रूप में उल्लेखित किया जाता है। तो योग तत्समक क्या होता है कि किसी भी संख्या में, जैसे मान लीजिए पाँच है, तो इसमें क्या जोड़ दे कि इस संख्या में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, तो आप कहेंगे जीरो जोड़ दीजिए, तो वही संख्या जो जीरो होगी वह योग तत्समक कहलाता है। अगर प्रश्न में आपसे गुणात्मक तत्समक की बात करते हैं तो गुणात्मक तत्समक का मतलब ये होता है कि किसी भी संख्या में किस संख्या से गुणा कर दें कि उस संख्या में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो जब आप एक से गुणा करेंगे किसी भी संख्या में तो उस संख्या में कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। तो गुणात्मक तत्समक की बात करें तो आपका उत्तर एक होगा। प्रश्न में चूंकि आपका योग तत्समक की बात की गई थी इसलिए उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक शून्य। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा कथन उचित है। पहला स्टेटमेंट दिया गया है, अवलोकन और संबंधों को पहचानने से प्राथमिक कक्षा के विद्यार्थी द्वारा गणितीय ज्ञान का सृजन किया जा सकता है। अवलोकन का मतलब होता है देखना। जैसे कि मान लीजिए उनके पुस्तकों में हाथी, घोड़े, बिल्ली आदि का चित्र बना होता है, उसके माध्यम से उनको गणित सिखाया जाता है। जैसे एक बिल्ली का चित्र बना हुआ है तो बच्चे जान जाते हैं कि ये एक है। दो बिल्ली का चित्र बना हुआ होता है तो वो जान जाते हैं कि दो हमें संख्या बताई जा रही है, यानी अवलोकन देख कर भी वो गणितीय ज्ञान का सृजन कर सकते हैं। ऑप्शन एक बिल्कुल सही होगा, ठीक है। दूसरा देखिए, गणित का अधिगम एक सामाजिक प्रक्रिया है जिसमें संवाद और वार्ता सम्मिलित है। ये बिल्कुल सही बात है। देखिए जो भी हम लोग पढ़े हैं कि जो एनसीएफ ये कहता है कि बच्चे को उसके सामाजिक परिवेश से जोड़ करके ही बताना है। गणित में भी इसी प्रकार से होता है, जैसे कि बच्चा जब अपने माँ बाप को सब्जी खरीदते हुए या फिर किसी भी चीज़ को खरीदते हुए देखता है तो वो दे, देखता है कि सामान के बदले उसके पिता या फिर उसकी माता कुछ पैसे दे रहे हैं। तो ये सामाजिक प्रक्रिया है और इसी को देख करके वो कैलकुलेशन धीरे धीरे समझने लगता है कि अगर एक किलो चीनी का दाम इतना रुपया है तो दो किलो का दाम कैसे होगा। तो ये गणित का अधिगम भी समझने के लिए सामाजिक प्रक्रिया जरूरी है, इस वजह से ये भी उत्तर सही होगा। तीसरा देखिए, गणित के अधिगम में तर्क वितर्क की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बिल्कुल होती है, क्योंकि तर्क वितर्क के माध्यम से ही बच्चा और ज़्यादा क्रिएटिव हो सकता है, किसी भी प्रश्न के और ज़्यादा यहाँ पर संभव उत्तर निकाले जा सकते हैं अलग अलग विधियों के माध्यम से। तो तर्क वितर्क एक महत्वपूर्ण भूमिका होती है गणित में, ये भी ऑप्शन सही हो गया। चौथा देखिए, कक्षा में गणितीय समझ के सृजन में संस्कृति की कोई भी भूमिका नहीं है। देखिए यहाँ पर ये विकल्प निगेटिव है, क्योंकि अगर संस्कृति की बात की जाए तो बहुत से ऐसे संस्कृतियाँ हैं जिसमें आ, कपड़े पहने जाते हैं, टोपी पहने जाते हैं या फिर कुछ और सांस्कृतिक रूप से डांस किए जाते हैं, तो वो सभी चीज़ें गणित को समझने में मदद करती है। जैसे कि मान लीजिए कि एक बालक है, ठीक है, उसके सर पर टोपी है और उसके बाद से दो बालक इसी प्रकार से चित्र बना दिए गए, उनके भी सर पर टोपी है, तो इनको गणित के माध्यम से प्राथमिक स्तर का बच्चा है तो उसको सिखाया जा सकता है कि यहाँ पर कितने टोपी हैं, तो वो कहेगा एक टोपी है, यहाँ पर कितने टोपी हैं, तो वो कहेगा दो टोपी हैं। तो ये भी संस्कृति का एक पार्ट था कि टोपी पहनना या फिर कोई भी सांस्कृतिक कपड़े पहनना और उसको गणित से जोड़ करके बच्चे को सिखाया जा सकता है, जबकि विकल्प में क्या कह रहा है, निगेटिव कह रहा है, इस वजह से ये उत्तर आपका नहीं हो सकता। तो अब देखिए चारों विकल्पों में पहला, दूसरा और तीसरा बिल्कुल सही होगा, यानी ए बी सी सही होगा। अब दिए गए विकल्प में देखिए ऑप्शन नंबर तीन ए बी सी इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, प्राथमिक स्तर पर ज्यामितीय पाठ्यक्रम के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। पहला दिया गया है कि ज्यामिति को टू आयाम यानी कि टू डी फिगर की बात की जा रही है, आकृति जैसे कि वृत्त, वर्ग, त्रिभुज आदि की पहचान तक ही सीमित रखना चाहिए। देखिए जहां पर भी केवल वर्ड आ जाए, सीमित वर्ड आ जाए, ये सभी उत्तर को निगेटिव कर देते हैं, क्योंकि प्राइमरी का बच्चा एक से पाँच कक्षा तक माना जाता है और पांचवी कक्षा में बच्चे में अगर जिज्ञासा उत्पन्न हो गई थ्री डी फिगर को जानने के लिए, तो क्या आप उसको थ्री डी फिगर नहीं बताएंगे? यहाँ विकल्प में कह रहा है कि उसको सीमित रखना चाहिए केवल टू डी फिगर में, जो कि विकल्प को निगेटिव कर दे रहा है, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए, उपयुक्त परिभाषाओं का परिचय देना चाहिए। जिस भी विकल्प में परिभाषा शब्द आ गया, ये एनसीएफ इसका विरोध करता है, ये उत्तर की निगेटिव निगेटिव कर देता है, क्योंकि आप बच्चे को सिर्फ परिभाषा रटा करके उस संप्रत्यय को नहीं समझा सकते। तो ये भी विकल्प गलत हो गया, एक ही विकल्प बचा। देखिए तीसरा देख लेते हैं, दिक स्थान की अंतर्दर्शी समझ को विकसित किया जाना चाहिए, ये बिल्कुल सही उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर तीन। प्रश्न में पूछा गया था कि कौन सा कथन सही है, तो केवल सी वाला कथन सही है, ऑप्शन तीन इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, सड़क विक्रेता और दुकानदारों द्वारा प्रयोग में लाने लाए जाने वाली गणितीय कौशल और सामर्थ्य के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है।
ये कह रहा है कि मान लीजिए कोई प्राइमरी का बच्चा है, अपने माता पिता के साथ अगर दुकानदार के पास जाता है या फिर सड़क पर किसी रेहड़ी पर जाता है और वहाँ पर कुछ पैसे की लेन देन होती है, सामान के बदले में पैसे की लेन देन होती है, तो क्या वो जो गणितीय कौशल जो दुकानदार के द्वारा दिखाया गया था कैलकुलेशन करते समय, क्या उनको मदद कर सकता है अथवा नहीं, ये आपसे पूछा जा रहा है। पहला विकल्प दिया गया है, कक्षा में गणितीय प्रश्नों को हल करने के लिए लाभदायक नहीं है। देखिए, वो दुकानदार के पास गया या फिर सड़क विक्रेता के पास गया, वो उसका सामाजिक परिवेश था। सामाजिक परिवेश से जो चीज़ उसने सीखा कि किस प्रकार से उसके पिता ने या फिर उसकी माता ने पैसे दिए थे और उसको पैसे काट करके वो दुकानदार वापस किया, तो ये सभी चीज़ें उसको गणितीय कौशल को समझने में मदद करेंगी, क्योंकि एनसीएफ 2005 सामाजिक परिवेश से जोड़कर ही शिक्षा देने की बात करता है, जबकि पहला विकल्प इसको निगेटिव कर दे रहा है कि ये लाभदायक नहीं होगा, ठीक है, इस वजह से ये उत्तर नहीं हो सकता। दूसरा देखिए, वे अस्पष्ट और असंगत हैं। क्या ये अस्पष्ट होता है? मान लीजिए चीनी खरीदा, चालीस रुपये किलो था, अगर दो किलो उसने चीनी खरीदा होगा तो अस्सी रुपये उसको पेमेंट करना होगा और सौ रुपये दिए होंगे तो बीस रुपये दुकानदार ने रिटर्न किया होगा। क्या ये अस्पष्ट और असंगत है? बिल्कुल नहीं, तो इस वजह से ये भी उत्तर नहीं हो सकता। तीसरा देखिए, वे गणित के प्रश्नों को हल करने के वैकल्पिक तरीकों को विकसित करने में सहायक होते हैं। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि जिस प्रकार से वो कैलकुलेशन करके चीज़ों को आ, आ, पैसे लिए होंगे फिर पैसे काटे होंगे, वो एक तरीके से जब बच्चा प्राथमिक में होता है तो उसको किस प्रकार से जोड़ना सिखाते हैं हम लोग, उंगलियों पर पहले उसको जोड़ना सिखाते हैं, उसके बाद से धीरे धीरे वो अपने अन्य तरीकों पर वो विचार करने लगता है कि किस प्रकार से हम फास्ट कैलकुलेशन कर सकते हैं या फिर और कौन कौन सी वैकल्पिक विधियाँ हो सकती हैं। तो जो दुकानदार को उसने जोड़ते हुए देखा होगा, निश्चित तौर पर उसमें वैकल्पिक तरीकों को विकसित करने में सहायक होगा, इस वजह से ऑप्शन सी इसका सही जवाब हो जाएगा। तो दिए गए तीनों विकल्प में देखिए एक ही विकल्प ऑप्शन सी इसका सही है, यहाँ तक का जो विकल्प दिया गया इसमें कोई भी सही नहीं होगा। ऑप्शन चार देखिए, केवल सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन से क्रियाकलाप द्वारा विद्यार्थियों में त्रिविमीय विवेचन, यानी कि यहाँ पर थ्री डी फिगर की बात की जा रही है, विकसित होने की संभावना न्यूनतम है, यानी जिससे थ्री डी फिगर को समझने में सबसे कम सहायता मिलेगी वहीं आपका उत्तर होगा। यहाँ पर दूसरा विकल्प देखिए, टेनग्राम पहेलियों पर कार्य करना। सबसे पहले तो टेनग्राम को जान लीजिए। तो टेनग्राम एक पहेली होता है, आ, खेल होता है जिसमें सात प्रकार की आकृतियों वाले बोर्ड होते हैं जिनको सटा करके एक आकृति बनाना होता है जो कि दी गई रहती है, ठीक है, और इन्हीं चपटी आकृतियों को टेन कहते हैं। अगला देखिए, तो यहाँ पर देखिए जब भी आकृति को सटाया जाएगा तो निश्चित तौर पे उसमें थ्री डी फिगर के आ, आ, समझने में संभावना को विकसित करेगा, तो ये तो होगा। और चूंकि प्रश्न में निगेटिव उत्तर को हमें ढूंढना है, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। तीसरा विकल्प देखिए, विभिन्न ठोस आकृतियों के नेट को पहचानना। जब भी ठोस आकृतियों के नेट को पहचाना जाएगा तो निश्चित तौर पे उसमें थ्री डी फिगर के कॉन्सेप्ट को विकसित किया जा सकता है, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, दी गई आकृतियों के सममित अक्षों को पहचानना। मान लीजिए कि यहाँ पर कोई एक आकृति दी गई है, ठीक है, अगर इसके अक्ष को वो पहचानेगा, इसके अक्ष को अगर वो पहचानता है तो निश्चित तौर पर थ्री डी फिगर के कॉन्सेप्ट को उसमें विकसित किया जा सकता है, ठीक है। जैसे इस प्रकार का मान लीजिए ये पूरा फिगर होता तो निश्चित तौर पर उसमें अगर अक्षों को वो पहचाना सीख जाएगा तो उसमें थ्री डी फिगर के कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। तो ये भी पॉजिटिव उत्तर था, इस वजह से उत्तर नहीं हो सकता। एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर एक, आंकड़ों को निरूपित करने के लिए चित्रलेख खींचना। यहाँ पर सिर्फ आंकड़ों को निरूपित करना है, क्या इसमें थ्री डी का कॉन्सेप्ट आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। यही आपका उत्तर हो जाएगा क्योंकि प्रश्न में निगेटिव उत्तर को चुनना था। तो ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, तीन गुणे पाँच के गुणन का परिचय देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि अति उत्तम होगी? दूसरा विकल्प देखिए, उत्तर को पाने के लिए तीन और पाँच के पहाड़ों का कविता पाठ कराना। बच्चे को तीन और पाँच का यहाँ पर पहाड़ा आप कविता के माध्यम से सिखाएंगे तो क्या उसमें गुणनफल गुणा करने की प्रक्रिया का विकास किया जा सकता है? बिल्कुल नहीं। इससे सिर्फ वो पहाड़ा एक तरीके से रट रहा है कविता करके, याद करके, ठीक है। तो ये विकल्प नहीं हो सकता। अगला देखिए, परिकलक यानी कि कैलकुलेटर की सहायता से उत्तर ज्ञात करना। कैलकुलेटर ही कर लेगा, फिर वो उस बच्चे की समझ विकसित नहीं होगी, ठीक है, ये भी विकल्प गलत हो गया। चौथा देखिए, संप्लाव गणना, स्किप काउंटिंग का अभ्यास करना। स्किप काउंटिंग क्या होता है? तो जैसे मान लीजिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, इसी प्रकार से गिनती लिखा गया है, ठीक है। तो दो, फिर चार, फिर छः, फिर आठ, फिर दस, इस प्रकार से गिनती करना, यानी स्किप करते हुए देखिए एक को उसने स्किप कर दिया, तीन को स्किप कर दिया, पाँच को स्किप कर दिया, इसी प्रकार से सात को स्किप कर दिया, तो इसी स्किप काउंटिंग कहा जाता है, ठीक है। तो क्या इससे वो कैलकुलेशन कर लेगा, गुणा का नहीं कर पाएगा, ऑप्शन गलत हो गया। एक ही विकल्प बचा, कुछ वस्तुओं से तीन गुणे पाँच के आयताकार व्यूह की रचना का निर्माण करना। अब देखिए इसका मतलब ये हुआ कि मान लीजिए छोटे-छोटे ब्लॉक्स हैं, तो इस ब्लॉक्स को उसने, अ, पांच, अ, ब्लॉक्स को उसने सजा करके इस प्रकार से रख दिया, और इसी प्रकार से तीन ब्लॉक्स को इस प्रकार से उसने रख दिया। तो तीनों, अ, अ, यहाँ पर देखिए तीनों लाइन में उसने पांच पांच ब्लॉक्स को रख दिया। अब अगर इनको गिन लिया जाए तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। तो इस प्रकार से आप देखेंगे कि वो तीन गुणे पाँच के कॉन्सेप्ट को आसानी से ब्लॉक्स के माध्यम से आयताकार व्यूह की रचना का निर्माण करके वो आसानी से इस कॉन्सेप्ट को सीख सकता है। तो यही उसका विकल्प सही उत्तर होगा, क्योंकि बच्चा प्राइमरी का है, उसको खेल विधि से ही पढ़ाना होगा, इस वजह से ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, विद्यार्थियों को गणितीय संक्रियाओं पर आधारित समस्याओं का समाधान करना सिखाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन संतोषजनक नहीं है। जो निगेटिव उत्तर होगा वही आपका उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर देख लीजिए, पहला दिया गया चुनी गई समस्याएं वास्तविक होनी चाहिए, ये तो पॉजिटिव है क्योंकि उसको सामाजिक परिवेश से जोड़ करके देखना, आ, उसको बताना है। तो आप उसको जोड़ करके बताएंगे कि मान लीजिए आप दुकान पर गए, दुकान पर आपने ये सामान खरीदा, आपने इतने रुपए दिए, फिर वो कितने रुपए वापस करेगा, तो ये हो गया आपका वास्तविक समस्या, ठीक है, जो उसको रियल लाइफ से जोड़ करके आप उसको बता रहे हैं, तो ये तो होना ही चाहिए। तो ये पॉजिटिव उत्तर था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा क्योंकि प्रश्न में आपसे निगेटिव पूछा गया है। अगला विकल्प देखिए, अगला विकल्प दिया गया है छोटी संख्याओं वाले सरल उदाहरणों को पहले लेना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अचानक से बच्चे को आप टफ क्वेश्चन दे देंगे तो वो सॉल्व नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो पहले सरल, फिर उसके बाद से कठिन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो ये विकल्प सही था, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, विद्यार्थियों को कलन विधि यानी एल्गोरिदम के चरण समझाने के लिए मूर्त सामग्री की सहायता ली जा सकती है। जितना मूर्त माध्यम से उसको सिखाया जाएगा उसका अधिगम उतना ही ज़्यादा स्थायी होता है। ये पॉजिटिव था, इस वजह से उत्तर नहीं होगा क्योंकि प्रश्न में नहीं पूछा गया है। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर चार, प्रश्नों को हल करने के लिए केवल एक विशेष प्रकार की प्रणाली को महत्व दिया जाना चाहिए। मैं बार बार कह रहा हूँ, जहां भी जिस विकल्प में आपको केवल दिख जाए वो उत्तर को निगेटिव कर देता है। ये कह रहा है कि केवल एक विशेष प्रणाली को महत्व देना चाहिए, यानी उसको एक ही विधि से आप रटवा रहे हैं, उसमें नई विधियों का विकास होगा ही नहीं, वो अपने तरीके से सोचेगा ही नहीं जब एक ही चीज़ एक ही माध्यम से आप उसको प्रश्न को सॉल्व कराएंगे। तो यही आपका उत्तर निगेटिव था, इस वजह से आपका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित कथनों में से किस में संख्या चार का गणन संख्या भाव में हुआ है। देखिए संख्या को दो प्रकार से यूज किया जा सकता है। पहला गणन के रूप में, जो कि आपके प्रश्न में पूछा गया है, जैसे कि चार हो गया, पाँच हो गया, ये सभी गणन के रूप में प्रयोग होने वाली संख्याएं हैं। मतलब कि अगर मैं ये बोलूं कि मेरे पास चार पेन है, तो यहाँ पर गणना के तौर पर दिखाया जा रहा है। और अगर मैं ये बोलूं कि राहुल कक्षा में फर्स्ट आया, तो वहाँ पर भी नंबर आ रहा है, एक आ रहा है, लेकिन वहाँ पर क्रम बताने के लिए आ रहा है कि वो कक्षा में फर्स्ट आया है। जैसे कक्षा में सभी अभ्यर्थियों का क्रम निश्चित किया गया होगा और उसमें राहुल प्रथम पोजीशन पर आया। तो जब भी संख्या का प्रयोग किसी की पोजीशन या फिर क्रम बताने के लिए किया जाता है तो वहां पर उसको क्रम संख्या कहा जाता है, ठीक है। प्रश्न में चूंकि गणन संख्या की बात की गई है, अब चलिए अब विकल्पों पर चलते हैं। पहला विकल्प दिया गया है कि इस इमारत की चौथी मंजिल पर मेरा कार्यालय है। देखिए ये मान लीजिए इमारत होगा और ये पहला मंजिल, दूसरा, तीसरा और ये चौथा मंजिल। तो देखिए ये क्रम बताया जा रहा है, तो ये क्रम बताया जा रहा है, लेकिन प्रश्न में आपसे गणन संख्या की बात की गई थी, क्रम ऑप्शन में दिया गया, इस वजह से नहीं हो सकता। दूसरा देखिए, प्रतियोगिता में मेरा पुत्र चौथे स्थान पर है। अभी मैंने आपको उदाहरण दिया कि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये सभी क्रम को निर्धारित करते हैं, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, इस पुस्तक का चौथा अध्याय बहुत रुचिकर है। यहाँ पर भी चौथा वर्ड आया है जो कि क्रम को बता रहा है, क्योंकि पहले अध्याय के बाद दूसरा अध्याय आएगा, फिर तीसरा अध्याय आएगा, फिर चौथा अध्याय आएगा आएगा। तो ये भी क्रम को निर्धारित कर रहा है, इस वजह से विकल्प नहीं होगा, क्योंकि प्रश्न में आपसे गणन संख्या की बात की गई है। तो एक ही विकल्प बचा, इस समारोह में चार टीमों ने भाग लिया है। अब देखिए यहाँ पर जो चार आया हुआ है ये गणना के तौर पर आया हुआ है कि कुल आप टीम को गिन रहे हैं, एक, दो, तीन और चार टीम, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आपको बस इतना ध्यान देना है कि जहां पर संख्या का प्रयोग किया गया है, क्या वो किसी पोजीशन को निर्धारित कर रहा है, किसी क्रम को निर्धारित कर रहा है, तो वो क्रम संख्या कहा जाएगा। और जिसमें किसी कैलकुलेशन करने की बात की जा रही है, जैसे एक दो, एक टीम, दो टीम, तीन टीम, चार टीम, तो ये इस प्रकार से गणन संख्या को कहते हैं, ठीक है।
तो और एक और ट्रिक मैं बता रहा हूँ, जैसे देखिए एक दो तीन जिस प्रकार से हम लोग गिनती की संख्या का प्रयोग करते हैं, तो देखिए जैसे यहाँ पर चार आया हुआ है और बाकी विकल्प में आप देखेंगे तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, जिस प्रकार से हम लोग क्रम देखते हैं उस प्रकार से यहाँ पर क्रम वाले में आता है। जैसे पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और गणन संख्या में एक दो तीन इस प्रकार से आएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, शुद्ध कथन को पहचानिए। पहला विकल्प दिया गया है, एक संख्या के दूसरी से गुणा करने पर उसका मान सदैव बढ़ जाता है। ठीक है, अब मान लीजिए एक संख्या को मैं दस मान ले रहा हूँ, ठीक है, और दूसरी संख्या को मैं दशमलव पाँच मान ले रहा हूँ, तो क्या इन दोनों का गुणा करने पर जो दूसरी संख्या आएगी पाँच, वो क्या दस से बड़ी है? आप कहेंगे नहीं बड़ी है, इस वजह से पहला विकल्प गलत हो गया। यहाँ पर देखिए कौन सी संख्या लेना ये आपको नहीं बताया गया है, ठीक है, तो आप कोई भी संख्या लेकर के इस पर चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहला विकल्प गलत हो गया। दूसरा कह रहा है कि एक संख्या को दूसरी संख्या से विभाजित करने पर उसका मान सदैव कम हो जाता है, क्या ये संभव होगा? देखिए एक बार फिर से मैं आपको दिखाता हूँ, दस में अगर मैं पॉइंट फाइव से भाग देता हूँ, ठीक है, तो क्या आ जाएगा? देखिए ये सौ हो जाएगा और नीचे पाँच हो जाएगा, ये दशमलव हटाने के लिए। अब ये इससे काटेंगे तो बीस आएगा, ठीक है। तो अब क्या कह रहा था कि एक संख्या को दूसरी संख्या से विभाजित करने पर उसका मान सदैव कम आता है। पहले हमने संख्या क्या लिया था, दस लिया था, और उसको जब भाग दिया दशमलव पाँच से तो दूसरी संख्या हमें क्या प्राप्त हुई, बीस प्राप्त हुई। तो क्या बीस दस से कम है? आप कहेंगे नहीं कम है, इस वजह से ये भी विकल्प गलत हो गया। तीसरा देखिए, एक संख्या को दस से गुणा करने पर उसकी इकाई के स्थान पर सदा शून्य आता है, क्या ये सत्य हो सकता है? देखिए अगर एक संख्या को मैं दो दशमलव पाँच मान ले रहा हूँ और इसको दस से गुणा कर रहा हूँ तो क्या अंक आएगा, पच्चीस आएगा। इसके इकाई पर क्या अंक है, आप कहेंगे पाँच है, जो कि जीरो नहीं है। और विकल्प में क्या कह रहा है कि सदा शून्य होगा, तो ये भी विकल्प गलत हो गया। एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर डी, जो कि बिल्कुल सही होगा। क्या कह रहा है कि गुणनफल भागफल का प्रतिलोम है, यानी कि देखिए अगर दो गुणे दो मैं कर दूं तो चार आता है, अब चार में दो से भाग दे दूं तो ये क्या आ जाएगा, फिर दो आ जाएगा। तो यही तो कह रहा है कि गुणनफल भागफल का बिल्कुल उल्टा होता है। तो ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अब दिए गए विकल्प में देखिए केवल डी, ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब है। दोस्तों हम लोग वीडियो के बिल्कुल अंतिम पड़ाव में आ चुके हैं। अभी तक का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही सीटेट दिसंबर 2021 के सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, निम्नलिखित में से शुद्ध कथन को पहचानिए। पहला स्टेटमेंट दिया गया है, परिणामों का अनुमान गणितीय कौशल नहीं है। अगर मैं ये बोलूं कि दो दशमलव पाँच गुणे सात दशमलव पाँच इसका अनुमान लगाइए कि लगभग मान कितना आएगा, तो क्या ये गणितीय कौशल नहीं है? बिल्कुल है। प्रश्न में नहीं दिया गया था विकल्प में, इस वजह से उत्तर निगेटिव हो गया, उत्तर नहीं हो सकता। दूसरा विकल्प दिया गया है कि गणित को मानक सूत्रों की सूची के समतुल्य माना जा सकता है। देखिए यहाँ पर गणित को ये बोला जा रहा है कि मानक सूत्र की सूची के समतुल्य, कहने का मतलब कि सिर्फ फॉर्मूला को रटाने की बात की जा रही है, जो कि विकल्प को निगेटिव कर रहा है, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा विकल्प देखिए, गणित को यांत्रिक कार्य प्रणाली के समूह के समतुल्य माना जा सकता है। यांत्रिक कहने का मतलब कि मैकेनिकल प्रो, प्रोसी, प्रोसीजर्स की बात की जा रही है। तो क्या गणित में मैकेनिकल प्रोसीजर्स आते हैं? नहीं आते हैं। तो ये विकल्प को निगेटिव कर रहा है। और एक ही विकल्प बचा, गणित में नमूनों की पहचान शामिल है। ये बिल्कुल सही होगा क्योंकि पैटर्न को पहचानना गणित में शामिल होता है। ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों, मैं यहाँ पर बिल्कुल कंफर्म कर दूं कि सीबीएसई के द्वारा जो रिवाइज्ड आंसर की जारी किया गया था उससे कंफर्म करने के बाद ही मैं आपको उत्तर बता रहा हूं, तो किसी भी उत्तर पर आपको संदेह नहीं होना चाहिए। इस पेपर का अंतिम प्रश्न जो था वो आपके सोचने का तरीका बदल सकता है। अंतिम प्रश्न पूछा गया था, सममिति, जिसे अंग्रेजी में सिमेट्री बोला जाता है, सिमेट्री की अवधारणा परिचय देने के लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त कार्यनीति कौन सी है? यहाँ पर देखिए, हम लोग शुरू करेंगे दूसरे विकल्प से। पहला दूसरा विकल्प दिया गया है अवधारणा की स्पष्ट परिभाषा देना। मैं बार बार कह रहा हूँ, जहां पर परिभाषा शब्द आ गया वो उत्तर को निगेटिव कर देता है। आप सिर्फ परिभाषा देकर के बच्चे को नहीं समझा सकते, ठीक है, विकल्प गलत हो गया। तीसरा देखिए, बच्चे को वाद विवाद में सम्मिलित किया जाए। आप लोगों ने अब तक पढ़ा होगा कि बच्चे को जितनी, बच्चे की जितनी सहभागिता होगी उससे जितना तर्क वितर्क किया जाएगा, वाद विवाद किया जाएगा, उसका अधिगम उतना स्थायी होगा। आपको लग रहा होगा कि यह विकल्प सही हो सकता है, लेकिन नहीं, क्योंकि सीबीएसई जो ऑप्शंस देता है उसमें मोस्ट सूटेबल आंसर को आपको चुनना होता है। तो हो सकता है अगला इससे भी मोस्ट सूटेबल हो जाए। तो आप एक बार जो अवधारणा बना चुके हैं आप उस पर रिजिड नहीं रह सकते, उस पर दृढ़ नहीं रह सकते। दिए गए विकल्प में अगला विकल्प आपके लिए और ज़्यादा सूटेबल हो सकता है, इस वजह से ये उत्तर नहीं होगा। अभी मैं इस पर स्टार लगा रहा हूँ, ठीक है। अगला देखिए, बच्चों को वर्गों और आयतों के निरीक्षण के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। देखिए, सिमेट्री कहने का मतलब कि कौन सी आकृति दूसरे के बराबर है, मतलब उसकी आकृति जैसी दूसरी आकृति है। यहाँ पर देखिए, वर्ग और आयत के बीच में तुलना करने की बात की जा रही है, जो कि काफ़ी हद तक सही है, लेकिन ये उत्तर को सीमित कर दे रहा है। बच्चा सिर्फ वर्ग और आयत में ही सिमेट्री देखेगा, इसके अलावा अन्य आकृतियों में भी सिमेट्री होती है। तो क्या बच्चा सिर्फ वर्ग और आयत तक ही सीमित रहेगा? नहीं, इस वजह से उत्तर निगेटिव हो जा रहा है, सीमित होने की वजह से, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। अब एक ही विकल्प बचा, बच्चों को पेपर मोड़ने वाले क्रियाकलाप किया कराए जाने चाहिए। यहाँ पर देखिए, तीसरा जो विकल्प था इसमें बच्चा वाद विवाद में शामिल तो हो रहा था, लेकिन वह करके नहीं सीख रहा था, जबकि विकल्प एक जो है उसमें वो करके सीख रहा है। बच्चा जब मोड़ करके देखेगा तो वो खुद मूर्त अवस्था में उस चीज़ों को समझ पाएगा, जबकि दूसरे वाले, तीसरे वाले विकल्प में आप देखेंगे तो सिर्फ वो वाद विवाद यानी बोल कर ही चीज़ों, अध्यापक उसको चीज़ों को समझा रहा है और पहले ऑप्शन में मूर्त अवस्था में उसको समझाया जा रहा है। तो जो अधिगम, जो क्रियाकलाप मूर्त अवस्था में बच्चे देखते हैं उनका अधिगम उतना ज़्यादा स्थायी होता है। तो तीसरे से ज़्यादा मोस्ट प्रोबेबल जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ठीक है। तो तीसरा उत्तर यहाँ पर गलत हो गया, ऑप्शन नंबर एक इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। दोस्तों ये पेपर पूरा सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही सीटेट दिसंबर 2021 के सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।